श्रीमद् भागवतम आदि पुराणों में भगवान बुद्ध अवतार के वर्णन मिलते हैं। भगवान बुद्ध जिस समय अवतार लिया है उस समय बड़े बड़े राजा और तथाकथित ब्राह्मणों ने वैदिक धर्म के आश्रय लेके बहुत से पशु बलि पशु बलि द्वारा यज्ञ करना, पशु बलि द्वारा यज्ञ करते थे, जिससे हिंसात्मक व्यवहार समाज में अधिक मात्रा में प्रचलित हो गया और समाज अशांत होने लगे। तो भगवान बुद्ध ने इन सब राजाओं को और तथाकथित ब्राह्मणों को समझाया, देखिए आप लोग जो किसी पशु को हत्या कर रहे हैं वैदिक धर्म के सहारा लेके, ये गलत है। तो सभी राजाओं ने और ब्राह्मणों ने तर्क उठाया कि हम वैदिक धर्म का अनु आचार आचरण पालन कर रहे हैं तो उसमें गलत नहीं है, इसमें पाप तो होना नहीं चाहिए क्योंकि वेद में इसका आज्ञा देते हैं। तो भगवान बुद्ध ने कहा कि आपके शरीर में कोई दुख दे और आप आपको अच्छा लगेगा? नहीं लगेगा। तो इस प्रकार किसी प्राणी को दुख देके कौन सा धर्म आप करना चाहते हैं? आप अहिंसा धर्म को पालन कीजिए, मैं जो आपको सिखा रहा हूँ उसको पालन कीजिए। तो भगवान बुद्ध के रूप और उनके माधुर्य वचन के द्वारा सभी प्रभावित हो गया और सनातन वैदिक धर्मों को त्याग करके भगवान बुद्ध के आश्रय ले लिया। यहाँ से बुद्ध धर्म का प्रचलन शुरू होते हैं। देखिए, बुद्ध भगवान हैं, भगवान की दस अवतार स्तुति में स्तोत्र में उनके नाम आते हैं। जयदेव गोस्वामी जब दस अवतार स्तोत्र लिखा है तो उसमें बुद्ध भगवान का भी नाम है और श्रीमद् भागवत में चौबीस अवतार का लिस्ट है, उसमें भी बुद्ध भगवान का नाम है। लेकिन बुद्ध भगवान होते हुए भी हम लोग बुद्ध भगवान मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, लेकिन उनकी शिक्षा का हम पालन नहीं करते हैं, क्योंकि बुद्ध भगवान वेद को अस्वीकार किया। तो वेद अस्वीकार करने से उनकी शिक्षा को भी हम लोग अस्वीकार करते हैं। इसीलिए बुद्ध भगवान तो है, लेकिन उनकी शिक्षा का हम आदर नहीं करते हैं। तो बुद्ध भगवान के अवैदिक प्रचार के द्वारा वेद शास्त्रों के जो महिमा वो कम हो गया है और समाज एक वैदिक शास्त्र विहीन, धर्म विहीन बिताने लगे और धर्महीना पशु भी समाना। जिस समाज में, जिस सोसाइटी में धर्म नहीं है, वो पशुतुल्य समाज है, पशुतुल्य सोसाइटी है, इसका किसी प्रकार का उद्धार नहीं है, मूल्य नहीं है। इस बात को भगवान समझने लगे। तो भगवान ने कहने लगे शंकर को अर्थात शिव को कि हे बुद्ध, हे शिव जी, मैं बुद्ध धर्म का तो प्रचार करके आया, लेकिन इसमें एक अनर्थ और खड़ा हो गया। सनातन वैदिक धर्म को सब लोग तिलांजलि कर दिया, कोई और संध्या वंदना आदि क्रिया नहीं करते, पूजा पाठ नहीं करते हैं, या भगवान के नाम आदि कोई नहीं ले रहा है। तो आप जा कर के जो है फिर से वैदिक सनातन धर्म को प्रतिष्ठा कीजिए। मैंने जिस शिक्षा को सबको दे के आया है, इन शिक्षाओं को सबको भुला दीजिए और आपके शक्ति से इन सबको आपके आप में आप शिष्य बना लीजिए। तो भगवान शंकर ने आया और शंकर ने शंकराचार्य के रूप में आया। शंकराचार्य एक महान वैष्णव है, एक महान भक्त है भगवान के। इन्होंने आकर के जो भगवान बुद्ध के द्वारा दिया हुआ शिक्षा के द्वारा सभी लोग बिगाड़ गया है, उन विकृत लोगों को फिर वैदिक सनातन धर्म में खींच लिया है और वेद को मान्यता दिलवाया। और इस प्रकार वैदिक सनातन धर्म अर्थात वेद फिर से भारतवर्ष में प्रचलन और पूजा पाठ यज्ञ आदि चलने लगे हैं। लेकिन इसमें एक विवाद और खड़ा हो गया, क्योंकि शंकराचार्य ने भगवान के रूप का, भगवान के सविशेष रूप के जो अवहेलन किया और निर्विशेष निराकार ब्रह्म के प्रचार के द्वारा भगवान के रूप का अवहेलन करने से अभी भगवान के रूप को मानने वाला कोई नहीं रहा। तो जब शंकराचार्य प्रचार करके चले गया तो भगवान की एक शक्तावेश अवतार और आया है। देखिए शंकराचार्य की ये जो बात मैंने आपको बोल रहा हूँ, ये पद्म पुराण में इसका उदाहरण पाए जाते हैं। हम आपको श्लोक भी सुना सकते हो, आप सुनिए। देखिए भगवान पद्म पुराण उत्तरखंड में 62.31 में कहते हैं, सागमय कल्पितंश जनान मद विमुखान करो मांच गोपय येन स्यात् सृष्टि रेशुत्तरोत्तरा। इसका अनुवाद इस प्रकार है, हे महादेव, आप जाइए कलिकाल में और जा कर के विमुख जीव को, जीव को मेरा साकार रूप को उनके सामने गोपन कर दीजिए, गुप्त कर दीजिए और मेरा निर्विशेष ब्रह्म का प्रचार कीजिए। तो इस बात को फिर श्रीमद् विष्णु पुराण के 25:7 में पाया जाता है कि भगवान महादेव स्वयं पार्वती को बोलते हैं, हे पार्वती, माया मायावाद असशास्त्रम प्रच्छन्नम बौद्ध मुच्यते मयैव विहितम देवी कलो ब्राह्मण मूर्तिना। हे देवी, हे पार्वती, कलिकाल में मैं क्या करता हूँ आपको पता है कि मैं ब्राह्मण के रूप धारण करके और प्रच्छन्न बौद्ध मत के द्वारा मैं मायावाद प्रचार करता हूँ और उसमें भगवान के साकार मूर्ति को छुपा देता हूँ और निराकार ब्रह्म का स्थापन करके उनका प्रचार करता हूँ। इसीलिए भगवान व्यास ने ब्रह्मसूत्र आदि के द्वारा भगवान के रूप का, गुण का सारे वर्णन किया है, लेकिन उसी ब्रह्मसूत्र के व्याख्या के द्वारा शंकराचार्य महान महान विद्वानों का मुंडी भी हिला दिया और इन सब को भगवान के निराकार निर्विशेष रूप में ही उनका आस्था स्थापन कर दिया। इससे क्या हुआ, इससे वेद, वेद शास्त्र दोबारा प्रतिष्ठित हो गया, लेकिन भगवान के साकार रूप का जो पूजा अर्चन वो बंद हो गया। तो ये और एक समस्या खड़ा हो गया। तो भगवान श्री कृष्ण फिर अपने कला, अपने कला मतलब अपने अंश के अंश के द्वारा अर्थात Ramanuja Aacharya को भेजा। Ramanuja Aacharya जो वो भी साउथ दक्षिण भारत के हैं, तो Ramanuja Aacharya आकर के जो शंकराचार्य जिस फाउंडेशन अर्थात जिस, जिस धर्म की नींव रखा, उस नींव में उन्होंने वैष्णव धर्म की प्रचार किया और भगवान की सविशेष साकार रूप का उपासना जगत में प्रतिष्ठित किया और शंकराचार्य के सारे फॉलोअर्स को अर्थात उनके सारे शिष्यों को अपने शक्ति द्वारा खींच लिया, अपने पांडित्य द्वारा उन सबको परास्त करके उन सबको अपने शिष्य बना लिया और वैदिक समाज में अर्थात भारतवर्ष में फिर से भगवान के सविशेष साकार रूप का पूजा अर्चन आराधना और उनकी प्रसिद्धता लाभ होने लगा। इस प्रकार ये क्रम चलते रहा। तो अभी देखिए प्रश्न है, क्या भगवान श्री कृष्ण परम ब्रह्म है? इसका भी प्रमाण श्रीमद् भागवत से हम आपको देंगे कि भगवान श्री कृष्ण ही ब्रह्म और भगवान श्री कृष्ण ही परमात्मा और भगवान श्री कृष्ण ही सर्वशरीरपूर्ण भगवान श्री हरि, जो कि समस्त अवतार के मूल उत्सव, मूल कारण है। ये श्रीमद् भागवत में इसका उल्लेख आते हैं। कुछ भोले भाले भक्त बोलते हैं कि भगवान विष्णु से ही भगवान श्री कृष्ण आते हैं। इन भोले वाले लोग जानते नहीं कि श्री कृष्ण ही समस्त अवतार के मूल कारण है। ये ब्रह्म संहिता, श्रीमद् भागवतम और बाकी बहुत शास्त्र में, बहुत पुराणों में पाया जाता है। देखिए भागवतम में एक श्लोक आते हैं, ओहु भाग्य महु भाग्यम नंदगोप ब्रजकसाम यन मित्रम परमानंदम पूर्णम ब्रह्म सनातनम। भगवान श्री कृष्ण को पूर्ण ब्रह्म कहा गया है, पूर्ण ब्रह्म।
जो कि नंद महाराज के पुत्र रूप में आए हैं और सारे ब्रजवासियों के मित्र हैं। बहुत बड़े भाग्य की बात है। क्या भाग्य की बात हम बतलाएं कि भगवान श्री कृष्ण जिसके मित्र है और जिनके संतान रूप में आए हैं। ये श्रीमद् भागवत के दसम स्कंद के चौदह अध्याय के बत्तीस नंबर श्लोक में है। ऐसा और बहुत सारे श्लोक है। मैं इसके बारे में दूसरा एक वीडियो का एक प्रवचन तैयार करेंगे, उसमें आप लोगों को सब कुछ मिलेगा।